आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है नॉर्थर्न कोलफील्ड लिमिटेड में आई हुई है और ये एक मिनी रत्ना कंपनी है और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको every day government jobs related notifications मिलते रहे। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड में वैकेंसीज हैं, जैसे वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए देखें तो इसमें जो है 88 वैकेंसीज हैं और इसमें जो है एक साल का ट्रेनिंग होगा। ट्रेनिंग के दौरान आपको सैलरी भी दी जाएगी और सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। और फीटर में देखें तो यहाँ पे 685 वैकेंसीज हैं, तो अच्छी खासी वैकेंसीज है और इसमें एक साल का ट्रेनिंग होगा। ट्रेनिंग के दौरान आपको सैलरी और सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। और इलेक्ट्रीशियन में देखें तो यहाँ पे 430 वैकेंसीज हैं और इसमें भी एक साल का ट्रेनिंग होगा। और मोटर मैकेनिक में देखें तो यहाँ पे 92 वैकेंसीज हैं और इसमें भी एक साल का ट्रेनिंग होगा। ट्रेनिंग के दौरान सैलरी और सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। और यहाँ पे जो है टोटल वैकेंसी की बात करें तो बारह सौ पंचानवे वैकेंसीज हैं, अच्छी खासी वैकेंसीज है। यदि आप एलिजिबल हो तो फॉर्म को ज़रूर फिल कीजिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे क्वालिफिकेशन। वेल्डर के लिए देखें गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए तो इसमें जो है एट पास साथ में आईटीआई होना चाहिए वेल्डर से, और ये आपका जो है यूपी या फिर एमपी बेस्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और सारे में जो है यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपका जो है यूपी या फिर एमपी बेस्ड इंस्टीट्यूट से ही होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन में देखें तो आपका टेंथ पास साथ में आईटीआई होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन से। और फीटर में देखें तो इसमें भी टेंथ पास साथ में आईटीआई होना चाहिए फीटर से। और मोटर मैकेनिक में देखें तो इसमें भी आपका जो है टेंथ पास साथ में आईटीआई होना चाहिए मोटर मैकेनिक से। और यहाँ पे आपका जो क्वालिफिकेशन होगा उसमें 50% रिजल्ट चाहिए यदि आप जनरल कैटेगरी में आते हो। और यदि आप S C, S T, O B C या फिर P W B D category में आते हो तो 45% रिजल्ट चाहिए आपका, तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और एज की बात करें तो यहाँ पे मिनिमम 16 और मैक्सिमम 24 ईयर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। यदि इस डेट तक आपका जो है यहाँ पे 24 हो जाता है मैक्सिमम तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो, और मिनिमम 16 ईयर होना चाहिए इस डेट तक। और एज में कुछ छूट होगा एस सी एस टी वाले के लिए फाइव ईयर और यहाँ पे ओबीसी वाले के लिए थ्री ईयर तक का छूट होगा। और अब यहाँ पे हम लोग देख लेंगे फॉर्म फिल करना कैसे है। तो फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको जो है इसके वेबसाइट पे जाना होगा। इस वेबसाइट पे जाके आपको रजिस्टर करना है, कुछ बेसिक डिटेल डाल के, उसके बाद आपको फॉर्म फिल करना है। और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, ना ही इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी है। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, यदि आप लोग एलिजिबल हो तो फॉर्म को ज़रूर फिल कीजिए। इसमें जो है आपका जो भी आईटीआई में रिज़ल्ट है उसके बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है, राइट। और, और देख लेते हैं इसमें तो, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है लास्ट डेट, तो आप जो है सिक्स दिसंबर से ट्वेंटी दिसंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो, राइट। तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म फिल कर लीजिए, राइट। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो। तो thank you for watching this video.